So welcome back to the channel दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में backtest Trader में। तो दोस्तों, आप भी Random trading से बचने का प्रयास कर रहे हैं और उसका सॉल्यूशन नहीं मिल रहा है तो ये वीडियो आपके लिए है। चलिए शुरू करते हैं, Random trading se kaise bache। एक बार की बात है, एक नीलेश नामक ट्रेडर रहता तो बाज़ार में निवेश करने का शौकीन रखता था। वह नए ट्रेडिंग सिग्नल्स को खोजने और तत्परता से बाज़ार की गतिविधियों पर ध्यान केंद्रित करता था, लेकिन अक्सर उसका ध्यान भटक जाता था और वह बिना सोचे समझे, बिना किसी प्लान के बाज़ार में बाइंग और सेलिंग करता था। इसे Random trading कहा जाता था। एक दिन नीलेश अपने दोस्त विक्रांत से इस बारे में बात करता है। नीलेश बोलता है विक्रांत से कि मेरे पास एक समस्या है, मैं अक्सर Random trading करता हूँ और बाज़ार में बिना सोचे समझे निवेश कर देता हूँ। मुझे ऐसा क्यों हो रहा है और इसे बचने के लिए मुझे क्या करना चाहिए? विक्रांत नीलेश से बोलता है कि मैं तुम्हें एक कहानी सुनाऊंगा जो Random trading से जुड़ी है। एक ट्रेडर था जिसका नाम वरुण था, जो वो भी Random trading करता था। उसे एक दिन बहुत अच्छा प्रॉफिट मिला और वह खुश हो गया, इसलिए उसने बाज़ार में और ज़्यादा निवेश करने का फैसला किया। लेकिन इस बार उसे नुकसान हुआ और उसकी कैपिटल कम हो गई। वह निराश हो गया और ट्रेडिंग से कम्पीट करने की उसकी क्षमता उन्होंने खो दी। नीलेश बोलता है कि वह इस कहानी के माध्यम से हमें क्या समझाना चाहता था। विक्रांत बोलता है कि वरुण की कहानी से हमें यह बताती है कि Random trading से बचने के लिए हमें नियमितता और योजना की आवश्यकता होती है। जब हम ट्रेडिंग के लिए प्लान करते हैं तो हम एक डिसाइडेड स्ट्रेटजी और ट्रेडिंग प्लान का उपयोग कर सकते हैं। यह हमें बाज़ार के अनुसार चलने, कंट्रोल करने और पेशेंस देता है, जिससे हम बाज़ार में सफलता प्राप्त कर सकते हैं। नीलेश ने इस सीख को अपने ट्रेडिंग में लागू किया। उसने एक स्ट्रेटजी बनाई, अपने ट्रेडिंग प्लान का फॉलो किया और Random trading से दूर रहा, जिससे उसका बिलीफ सिस्टम और मुनाफा बढ़ने लग गया। नीलेश ने समय के साथ अपने ट्रेडिंग में सफलता प्राप्त की और Random trading के नुकसान से बचा। तो आप भी इस कहानी के माध्यम से Random trading से बच सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं स्टूडियो में। जय हिंद।